नमस्कार दोस्तो ग्यान गंगा की इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे चित्रकूट उधैपूर का सिक्का जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यह चित्रकूट उधैपूर का सिक्का है और यह basically मेवार इस्टेट जो मेवार इस्टेट था उ जैसा कि आपको पता होगा कि इस ही मेवार से महाराना प्रताप और भोस से सूर्वीर पैदा हुए इसके अलावा अगर मैं इनके रूलर्स की जानकारी आपको दू जिनके कोईंस आते हैं उसमें भीहिम सिंग है जो 1777 से 1828 तक राज किया जवान सिंग है 1828 से 1838 तक राज किया सिर्दार सिंग है 1838 से 1842 तक राज किया फिर स्वरूप शिंग है 1842 से 1861 फिर शम्भू शिंग है 1861 से 1874 सज़न सिंग 1874 से 1884 और फतै सिंग 1884 से 1929 वतै सिंग के बाद उदै सिंग आते हैं जो उसनके बाद राजा बने थे और आजाद भारत में वो राजस्थान के गवर्नर महराज बना दिये गए थे भारत सरकार द्वारा तो अब हम बात करते हैं इस सिक्के की अगर आप इस सिक्के को ध्यान से देखेंगे तो इस पर एक तरफ लिखा है चित्रकूट उदैपूर और दूसरी तरफ लिखा है दोस्ती लंदन तो चित्रकूट उदेपूर का मतलब एक जगा है चित्रकूट उदेपूर के पास ही उदेपूर में ये कॉइन मिंट हुए थे तो उसको चित्रकूट उदेपूर कहा गया और अगर हम बैक साइड की बात करें तो ये सिक्का सन 1928 और अगर आप हिंदी के वर्स की बात करें तो बैक साइड में जिदर दोस्ती लंदन लिखा है अगर आप उसके नीचे देखेंगे तो वो 1985 लिखा है 1985 नीचे V यानि विक्रम समवत 1985 और अगर आप इसको इंगलिस में कनवर्ट करते हैं तो ये 1928 कहलाता है यानि ये 1928 का एक रूपे का सिक्का मेवाड स्टेट का है अब इसकी राजा के बारे में अगर आप बात करेंगे तो ये उनी का सिक्का है भूपल सिंग से पहले जो रूलर हुए यानि की फतै सिंग फतै सिंग जो थे वो 1884 से 1929 तक रहे जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है और ये कोईन है 1928 का तो ये फतै सिंग का कोईन है 1 रूपी का मसीन श्ट्रक और इसकी जो सही कीमत है वो होती है 1000 से 1500 रूपे और अगर मैटल की बात करें तो ये चांदी का होता है 30 mm इसका डाया है और 10.86 ग्राम इसका वजन है तो दोस्तो इस कोईन के बारे में जानकारी और इस रियासत के बारे में जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट में जाकर जरूर बताएं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू धन्यबाद नमस्कार दोस्तो ग्यान गंगा की इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे